Is Ram Asray Rai. Welcome at MMC. Guys, in my today's lecture, I will discuss you a lot of important questions. चलिए तो गाइज एक एक क्वेश्चन को देखते हैं। आज का जो प्रैक्टिस सेट है 18, you can see well. चलिए देखिए आज का जो पहला वर्ड है वो मीनिंग है। क्या है? The meaning of the idiom, right? बहुत अच्छा है। To keep one's shirt on, to keep one's shirt on. What is the meaning of this, guys? First you try and then I will tell you the right answer. Come on everybody. जल्दी करिए फटाफट। Come on, come on. जल्दी करिए। क्या होगा बेटे? तो इसका होता है to control one's temper. To keep one's shirt on, to control one's temper. जैसे कभी-कभी हम लोग बहुत गुस्से में आ जाते हैं तो अपना बटन वगैरह खोल के अपने को कूल करने की कोशिश करते हैं, राइट? कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी करिए फटाफट। तो देखिए इसको हमने, आ, एक बेहतरीन इमेज के साथ भी what are the other words for keep one shirt on, देखिए ये इससे पूछ रहा है। अब बता रहे हैं keep one shirt head, to keep one's head, take it easy, मतलब कोई चीज को रिलैक्स होना। आगे not turn a hair, keep calm. देखो बच्चे कितना अच्छा वर्ड है, keep calm, keep cool, forbear, wait, be patient, है ना, बेयर विथ कॉम्पोजर, माने आत्मसंयम, नियंत्रित करना खुद को, उसे कहते हैं हम लोग to keep one shirt on. ठीक बेटे? आशीष रंजीत, हाय सर, हाँ बेटे, चलो लेट्स गो अहेड। अगला वर्ड है बेटे, बेहद इंपॉर्टेंट वर्ड है, क्या है? What do you mean by square meal? A square meal बहुत ही अच्छा वर्ड है। अ स्क्वायर मील मीन्स क्या होता है? A full meal. A full meal means जो भी खाने में आवश्यक होता है, मतलब बैलेंस्ड डाइट को ही हम स्क्वायर मील कहते हैं। ठीक है, अ स्क्वायर मील को और अच्छे समझते हैं। देखिए क्या है लिखा हुआ है, full and well balanced meal, full and well balanced meal, right. My son's doctor recommended that he eat 3 square meals, right guys. तो देखिएगा आपके लिए कार्टून भी है for your better understanding. A square meal is a full meal or just sufficient, just sufficient. अगला क्वेश्चन है बेटे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। GB Shaw was having the gift of the gab, बहुत ही फेमस सेइंग है ये, इडियम से है, गिफ्ट ऑफ द गैब। तो इसका अर्थ क्या होता है बेटे? कम ऑन एवरीबॉडी, पहले आप ट्राई करिए अगर आप लाइव हैं तो। Talent for speaking, a person who has talent of speaking, a person who can convince others easily and attractively. ठीक, देखिए इमेज के माध्यम से भी समझते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है, the gift of the gab का मतलब क्या होता है, तो लिखा है the ability to talk fluently and confidently in the way that impress people. मतलब इतने अट्रैक्टिव मैनर से किसी से बात करना कि कोई व्यक्ति बड़ा आसानी से अट्रैक्ट हो जाए, right. Some people have the gift of the gab, talent of speaking, talent, talent of communicating with others in effective manner. ठीक है, कम ऑन एवरीबॉडी। चलिए अगला वर्ड है कि what does the idioms pros and cons means. Pros and cons means क्या होता है, बहुत अच्छा सेइंग है। Pros and cons, profit and loss, right, advantage, profit and loss, right. Boon और बेन क्या होगा बेटे, देखिए the argument argued for and against, कोई भी ऐसा आर्ग्यूमेंट फॉर और अगेंस्ट के बारे में बोला जाए, जैसे what is the pros and cons of science, science का क्या फायदा है और क्या नुकसान है। ठीक है, अब देखिए प्रॉस एंड कॉन्स देखिए समझाया गया है ना, देखिए फायदा नुकसान, ठीक, राइट, बेनिफिट्स क्या है, लिमिटेशंस क्या है, राइट, प्रॉस एंड कॉन्स किसी भी टॉपिक पे what are the pros and cons, boon और bane, profit and loss of science, right. Come on everybody, फटाफट बताइए। चलिए let's go ahead. Next question है कि which of the following show an example of an idiomatic expression. इसमें एक सेंटेंस है जो इडियोमैटिक एक्सप्रेशन देता है, बताइए, कम ऑन एवरीबॉडी। तो होगा हिज इन्वेस्टमेंट फेल्ड, उसने अपना पैसा इन्वेस्ट किया जो कि फेल हो गया, and he lost the family nest egg. Nest egg एक फ्रेज है, आप देखिए इसका अर्थ क्या होता है। द फैमिली नेस्ट एग का मतलब होता है, ध्यान दीजिएगा क्या लिखा है, इसको आराम से समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। लिखा है the complete parents planning guide for building wealth and preparation for the worst. मतलब पेरेंट्स और फैमिली कुछ पैसा इकट्ठा करके रखते हैं जिससे उनके खराब दिनों में वो काम आए। देखिए his investment failed and lost the family nest egg, the underlined part is from of idioms. ठीक है, देखिए ये है ना एक सिचुएशन है, एक पिक्चर है जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग और बेहतर हो सकती है। ठीक है, कम ऑन एवरीबॉडी। चलिए अगला क्वेश्चन है in the play as you like it. Guys as you like it जब आप प्ले पढ़ेंगे, बहुत ही सुंदर प्ले है, राइट। तो उसमें क्या है कि उसमें एक कैरेक्टर है जैक्स। तो जैक्स कैसा कैरेक्टर है, कम ऑन एवरीबॉडी। तो जैक्स जो कैरेक्टर है वो सिनिक है। कैसा कैरेक्टर है, सनकी है। दिखाते हैं, मुलाकात कराते हैं। देखिए ये है जैक्स, right. Jacks in As You Like It is known for his un-, unmitigated cynicism. ये सनकी टाइप का कैरेक्टर है, ठीक है। नेक्स्ट कैरेक्टर है, बहुत अच्छी लाइन है, she is too subtle for thee and her smoothness, her very silence and her patience speak to the people and they pity her. ये किसने किसके लिए कहा था गाइस, कोशिश करिए बताने के लिए। Come on everybody. देखिए इसमें क्या है, जब एज यू लाइक इट आप पढ़ेंगे तो रोजालिंड के जो अंकल हैं, फ्रेडरिक नाम है उनका, फ्रेडरिक अपनी बेटी सीलिया से कहते हैं रोजालिंड के बारे में। क्या कहते हैं, देखिए चित्र देखेंगे तो और समझ में आएगा। ये फ्रेडरिक साहब हैं, ये फ्रेडरिक हैं, राइट, ये फ्रेडरिक हैं और ये सीलिया है और ये रोजालिंड है, रोजालिंड है, ठीक। और यही समझाते हैं अपनी बेटी को, क्या समझाते हैं, she is too subtle. Rosalind बहुत ही समझदार है, बहुत ही इंटेलिजेंट है, and they pity her is spoken, मतलब जो लोग भी उसको देखेंगे उस पर दया आ जाएगा उसको, राइट, और हो सकता है जनता विद्रोह कर दे और हमारा राज्य छिन जाए। ये अपनी बेटी सीलिया को समझाते हैं रोजालिंड के बारे में, ठीक है। Alright, okay guys, next one. Under the green wood tree, who loves to live with me? Blow, blow, thou winter wind, है ना, thou art so unkind. Under the green wood tree, ये एक उसमें एक कैरेक्टर है जो हमेशा गाना गाता रहता है। जब आप एज यू लाइक इट की मूवी देखेंगे तो मैंने तो कई बार देखा है, बहुत ही अट्रैक्टिव होता है। अशोक यादव पूछ रहे हैं सर सीबीसी क्लासेस कब चलेंगी? बेटा बहुत जल्दी चलेगी, don't worry, all the classes will be resumed very soon. सारी क्लासेस आपकी बहुत टाइम से चलने लगेंगी, डोंट वरी गाइज एवरीबॉडी, है ना। Come on everybody, super class sir, thank you very much. तो under the green tree who loves to live with me, this song किसने गाया था? ये एमिन्स ने गाया था। बहुत बढ़िया गाना है। Blow blow the winter's wind, the world so unkind, बहुत सुंदर गाना है, उसे आप सिंग करिए, गाइए, बहुत अच्छा लगता है, राइट। ओके लेट्स गो। देखिए यही गाना है, under the, under the green wood tree who loves to lie with me and tune his merry note unto the sweet bird's throat. बहुत सुंदर है ये सॉन्ग है, जब आप इसको देखेंगे बहुत आनंद आएगा आपको, ठीक है। एमिन्स ने गाया है। अब इसमें एक क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है। क्या है क्वेश्चन? देखिए, to be or not to be.
किंग क्लाडियस हैमलेट के पिताजी एल्डर हैमलेट को उन्होंने मार दिया था। अब इसलिए क्या कहते हैं कि अब हम क्या करें, जो हैमलेट है वो टेंशन में है, परेशान है, क्या करें, to be or not to be, to be or not to be, that is the question. मतलब हम जिए या मरें, क्या करें, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। देखिए ये पूरे बुक से मैंने लाइन ले लिया था, देखिए लिखा भी है to be or not to be, that is the question. Guys, to be or not to be, that is the question. Whether it is nobler in the mind to suffer. मेरी जो समस्याएं हैं, मैं अंकल क्लाडियस को मारूं कि ना मारूं, मेरे लिए तो ये समस्या है, मैं क्या करूं, what should I do, what to do, what not to do, right? Whether it is nobler in the mind to suffer, क्या हम अपने टेंशन को हमेशा झेलते रहें, क्या यही उचित है, क्या ऐसा करना उचित होगा? या कह रहे हैं the slings and arrows of outrageous fortune are take arms against the sea of trouble and end by opposing them. या मैं तो ऐसा करूं, एकदम खूंखार बन जाऊं, तलवार उठाऊं और किंग क्लाडियस को मार दूं और बदला ले लूं, क्या करूं? What to do, what not to do, right? बहुत अच्छी लाइन है गाइस, आप इस लाइन को एक बार देख लीजिए, जरूरत पड़े तो जहां जरूरत पड़े वीडियो को पॉज करके आराम से लाइन को लिख लीजिए, क्योंकि बेटे ये सारी चीजें मैंने बहुत एफर्ट, बहुत मेहनत करके इकट्ठा किया है, right? It is not easy to find out each and everything easily. Okay, let's go. तो ये कहा किसने है? हैमलेट ने कहा है to live or to die, to be or not to be, that is the question, right guys? Let's go ahead. Okay, वही चीजें हैं, पूरा आंसर को हमने एक्सप्लेन किया। To be or not to be is the question phrase of a soliloquy in the soliloquy in the nursery, nursery scene of William Shakespeare's play Hamlet. In the speech, A Despondent Prince, Hamlet contemplates death and life. He bemoans the pains and unfairness of life, but acknowledges the alternative might to be still worse. Okay, अगला क्वेश्चन है गाइस, शेक्सपियर्स सॉनेट्स आर, शेक्सपियर के जो सॉनेट हैं वो क्या हैं, तो बताइए क्या होगा। कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी करिए फटाफट। ठीक, the three quatrains and couplet, very important questions है। तो आप देखिए थ्री क्वार्ट्रेंट एंड कपलेट, राइट। देखिए इटालियन सॉनेट का याद रखिएगा क्या है rhyming scheme, an octava plus a sesta, A B B A A B B A C D E C D E. Spenserian sonnet का है three quatrains and couplet, A B B A A B A B B C B C C D C D E. और विलियम शेक्सपियर का भी अगर आप देखेंगे तो वो भी बहुत ज़रूरी है, A B A B C D C D E F. ये गाइस तीनों बेहद इंपॉर्टेंट हैं, इसको आप रट लीजिए, याद कर लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत सारे एग्जाम्स में बहुत आते हैं। ठीक, नेक्स्ट।
Five questions from William Wordsworth. Come on everybody. Thank you Gaurav. Thank you all. The Lake District in English England is associated with. देखिए लेक डिस्ट्रिक्ट देखिए क्या है, आप देख करके समझ सकते हैं, ये विलियम वर्ड्सवर्थ का एक्चुअली घर है लेक डिस्ट्रिक्ट में। तो लेक डिस्ट्रिक्ट एसोसिएटेड कौन है? कम ऑन एवरीबॉडी। तो डेफिनेटली लेक डिस्ट्रिक्ट से कौन एसोसिएटेड है? तो विलियम वर्ड्सवर्थ जो हैं लेक डिस्ट्रिक्ट से एसोसिएटेड हैं। आप देख सकते हैं how beautiful the place is. यहाँ पर रहने वाला कितना सुंदर एयर, कितनी सुंदरता में रहता होगा। It can't be explained in the word. William Wordsworth is a romantic poet. He was associated with Lake District. Other phrases, other places where he resides respectively are Dove Cottage, Townsend, Grasmere, Allen Blank, Grasmere, Parsonage and last well-known residence at Rydal Mount. ठीक है, इन सारे प्लेसेस पर वर्ड्सवर्थ ऑलरेडी रह चुके हैं। अब देखिए कितना सुंदर लगा, Will no one tell me what she sings? Solitary की, सॉलिटरी रीपर की ये लाइन है, राइट, बहुत अच्छी है। Will no one tell me what she sings, right? Will no one tell me what she sings? Perhaps the plaintive number flow for old unhappy for of the above lines. किसकी लाइन है? ऑलरेडी गाइस मैंने खुशहाली में बता ही दिया है, ये सॉलिटरी लाइन की लाइन है, बहुत सॉलिटरी रीपर की लाइन है, विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखा गया है। देखिए यही है ये पोएम, ये लड़की रीपिंग एंड सिंगिंग कर रही है, वर्ड्सवर्थ साहब हैं। इसकी लाइन जो देखिए यहीं पे है, will no one will tell me what she sings, perhaps the plaintive number of, है ना, for old unhappy for the. ये लाइन मैंने आपको दिया जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो सके गाइस, ठीक है। चलिए लेट्स गो। ये भी लाइन बेहद महत्वपूर्ण है, the sounding contract haunted me like passion. देखिए यहां भी लिखा हुआ है the sounding contract haunted me like passion. आप देख सकते हैं झरने की आवाज, कल कल करती हुई आवाज, आपस में जो लहरों की टकराव है उसको सुन करके द कहते हैं ना, the sounding cataract haunted me like passion. ये किस पोएम की लाइन है गाइस? कम ऑन एवरीबॉडी। तो डेफिनेटली ये टिंटर्न एबी की लाइन है, बहुत महत्वपूर्ण है गाइस, बहुत बार पूछा गया है। तो these lines occur in Tintern Abbey by William Wordsworth. The poem is written in tightly structured dactylosyllabic blank verse and comprises verse paragraph rather than stanzas. अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, बहुत अच्छा है कि Robert Southey was succeeded by as the poet laureate of England. Robert Southey के बाद पोएट लॉरेट इंग्लैंड का कौन बना था? देखिए रॉबर्ट साउदे साहब हैं, पहले ये थे पोएट लॉरेट, राजकवि जिसे कहते हैं। इन्हीं के बाद कौन बने थे? तो ये बने थे वर्ड्सवर्थ साहब बने थे, राइट। कौन बने थे? वर्ड्सवर्थ साहब बने थे।
Robert Southey was succeeded by William Wordsworth as the poet of laureate of English for 1843 after Southey's death. Southey की मृत्यु के बाद वर्ड्सवर्थ बने थे 1843 में पोएट लॉरेट ऑफ इंग्लैंड। बहुत इंपॉर्टेंट, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। The line bliss was it in that dawn to be alive but to be young was very heaven. ये फ्रेंच रेवोल्यूशन की लाइन है। वर्ड्सवर्थ कहते हैं bliss was it that dawn to be alive to be young. कहते हैं फ्रेंच रेवोल्यूशन के समय यदि कोई व्यक्ति यंग है, एनर्जेटिक है और युद्ध में भाग लेता है तो ये 100% मानकर चलिए कि वह अपने आप में एक स्वर्ग था। जैसे किसी देश के साथ युद्ध हुआ और उस समय आप यंग हैं और आर्मी मिलिट्री ऑफिसर बन जाए, मिलिट्री आर्मी ऑफिसर बन जाए, कोई भी बन जाए, आप देश की सेवा करें तो उस समय तो एक यंग के लिए स्वर्ग के ही समान था। ठीक, तो डेफिनेटली क्या था, bliss it was in that dawn to be alive but to be young was very heaven. देख लीजिए, ये मैंने आपके लिए एक बहुत सुंदर सी स्लाइड ले आया था जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग और लिटरेचर के प्रति आपका लगाव और ज़्यादा बढ़ जाए। Bliss it was in that dawn to be alive but to be young was very heaven. Bliss it was, क्या था, यह एक अपने आप में वरदान था, that dawn to be alive. जिस समय फ्रेंच रेवोल्यूशन का समय चल रहा था उस समय यंग होना वाज अ वेरी हीवन, अपने आप में एक स्वर्ग था गाइस। अगला क्वेश्चन है, in the year 1637 Milton conf-, uh, confided to his friend that he had fixed his mind upon writing some monument, monu, sorry, monumentary material poetical work. Select among these. किसके लिए उन्होंने लिखा था बताइए गाइस। मिल्टन ने एक, uh, uh, क्रिएशन किया था, वो किसके लिए किया था? तो डेफिनेटली उनके एक फ्रेंड थे एडवर्ड किंग। ये कोई राजा नहीं थे बल्कि मिल्टन के बहुत ही क्लोज फ्रेंड थे, जो समुद्री यात्रा के समय इनकी मौत हो गई थी गाइस। कम ऑन एवरीबॉडी, देखते ये हैं, मैंने बहुत मुश्किल से इनका चित्र ढूंढा। देखिए लिखा भी है एडवर्ड किंग, इन्हीं मिल्टन के बहुत क्लोज फ्रेंड थे। देखिए लिखा भी, in the year 1638 Milton confined to his friend Edward King that he had fixed his mind upon writing some monumental poetical work. Edward King died because of drowning while on the voyage. वो मर गए थे जिस समय वो समुद्री यात्रा कर रहे थे to Ireland. Milton decided to his elegy Lycidas. Lycidas जो है वो मिल्टन के इनके फ्रेंड यही हैं एडवर्ड किंग साहब, और इन्हीं के मौत पर इन्होंने लिखा है। आप देख सकते हैं how gentle, how smart he was. Okay, let's go ahead. चलिए, the women character Delilah appear. Delilah जो है एक करेक्टर है, किसमें है गाइस? कम ऑन एवरीबॉडी, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो डेफिनेटली किसमें है? सैमसन एग्नेस्टीज में है। आप देखिए डेलीला का एक चित्र भी दिखाते हैं, यही वो डेलीला है। सैमसन क्या हो गया था?
इससे प्रेम करने लगा था और इसी के बाहों में जिस समय सोया था, और इसके पावर का जो मिस्ट्री था वो इसी के बाल में था, और सोते समय इसने बाल जूड़ा खोल करके ये इतना बाल इनका काट लेती है, जिससे मिल्टन पावरलेस हो, सॉरी सैमसन पावरलेस हो जाता है और वहाँ के जो गाजा के जो आर्मी सोल्जर्स थे इसको अटैक करके इसको बंधक बना लेते हैं। और फिर इसके बाद क्या होता है, इसको ले जाके पिलर में बांधा जाता है, बहुत सारे और काम कराए जाते हैं, लेकिन लास्ट में पिलर को ही गिरा देता है जिसमें वो बंधा रहता है और सारा पिलर ध्वस्त हो जाता है और डेलीला के साथ बहुत सारे लोग मर जाते हैं। बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग स्टोरी है गाइज ये। The line, the mind is its own place and in itself can make a heaven of hell and hell of heaven. दिमाग अपना क्या होता है ना, दिमाग, अगर कोई व्यक्ति का दिमाग बहुत अच्छा है तो क्या करता है, नर्क को भी स्वर्ग में बदल सकता है, और दिमाग नेगेटिव है तो स्वर्ग को भी नरक बना सकता है। एक ही इंसान क्या कर सकता है, किसी भी घर के माहौल को स्वर्ग बना सकता है, एक ही इंसान उस घर के माहौल को नर्क बना सकता है, राइट। ये किसकी लाइन है गाइस? तो कम ऑन, बहुत अच्छी लाइन है ये, पैराडाइज की लाइन, पैराडाइज लास्ट लाइन है। आप देखिए एक सुंदर सा मैंने इमेज भी दिया है, क्या लिया है, the mind is its own place and in itself, the mind is its own place and in itself can make, can make hell of heaven and hell of heaven. The mind is its own place and in itself can make a heaven of hell and a hell of heaven. देखिए कितना सुंदर ये कोटेशन है और कितने बेहतरीन बेहतरीन डिजाइनर्स इसको बनाए हुए हैं। What a beautiful line it is guys, right. अब बताइए the, the author of Samson Against कौन है? इतना सिंपल एग्जाम्पल है, कम ऑन एवरीबॉडी जल्दी करिए। तो एकदम सिंपल सा आंसर है। देखिए सैमसन अगेंस्ट के ऑथर कौन है? जॉन मिल्टन है। देखिए यही सैमसन अगेंस्ट है, यही सैमसन है, राइट। ये डेलीला है और ये देखिए फिलिस्तीन के लोग हैं और यही देखिए सैमसन इस समय बंधा हुआ है, फंसा हुआ है और ये मजाक उड़ा रही है, ठीक। और फिर सबका मजाक है ना हमेशा के लिए बंद कर देता है Samson. Samson Against is a tragic classic drama by John Milton. It appeared with the publication of Milton's Paradise Regained in 1671. अब बताइए, बहुत महत्वपूर्ण है क्वेश्चन कि which play made a great sensation specially in parliamentary and official circle according to the Galsworthy. एक ऐसा क्रिएशन था गाल्सवर्दी का जो पार्लियामेंट में क्या था, भूचाल मचा दिया था, तूफान मचा दिया था। कौन सा प्ले है गाइस? कम ऑन एवरीबॉडी। तो डेफिनेटली देखिए वो प्ले कौन सा है, जस्टिस है, राइट। जस्टिस है गाल्सवर्दी का लिखा हुआ, एक बेहतरीन इमेज से भी आप समझ सकते हैं जस्टिस, राइट। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन है, बेहतरीन इंपॉर्टेंट है। James Howe, Walter Howe, Robert Cookson, Wister, Cowley, Falder, Ruth Honeywill, ये सारे कैरेक्टर किस प्ले गाल्सवर्दी के, किस गाल्सवर्दी के प्ले में हैं? कमान भाई गाइस, कोशिश करिए आप, पहले आप फिर मैं बताता हूं। तो ये वास्तव में सारे कैरेक्टर किस में हैं? जस्टिस में हैं। जस्टिस का एक बेहतरीन बुक का एक पहला ही पेज जो है आप देख सकते हैं, Justice by John Galsworthy. He is 23 years old, weak-willed young man of nervous temperament. He falls in love with Ruth, procks a check to get money to run away with her, finally gets a penal servitude for 3 years. Whose description is this? इसका ये डिस्क्रिप्शन है। Come on everybody. तो ये डिस्क्रिप्शन जो है पूरा का पूरा फाल्डर के बारे में है। Falder is a hero of the play, है ना, जस्टिस। ठीक है, चलिए देखिए ये जस्टिस का अगला एक इमेज है, signify Justice by John Galsworthy, right, significance of the title. ठीक है, नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण, no one will touch him now. Falder क्या होता है? सीढ़ियों से चढ़ते, सीढ़ियों से गिर जाता है, राइट, और गिरने के वजह से उसकी जो गर्दन है वो क्या है, वो टूट जाती है और मर जाता है। यहाँ पे क्या है, कुक्शन खड़ा होता है और कहता है no one will touch him now, अब फाल्डर को कोई टच नहीं करेगा। क्यों? Never again, he is safe with gentle Jesus. अब वो जीसस के पास चला गया है, अब इसके पास कोई नहीं आया है। इस वर्ड्स को कौन कहेगा और कौन कह ही सकता है? जो क्लर्क है कुक्शन, वही कहता है। बहुत ही पैथेटिक लाइन है, जस्टिस की लाइन है, Cookson about Falder, Cookson about Falder, Cookson about Falder. चलिए बहुत अच्छी लाइन है। A man doesn't succumb like that is a moment if he is a clean mind and habits. He is a rotten goat, the eyes of a man who can't keep his hands off when there is money about. This is the speech. ये किसकी स्पीच है गाइस? तो डेफिनेटली ये सॉरी, uh, फाल्डर की स्पीच है। ये फाल्डर की स्पीच है, बहुत ही अच्छी स्पीच है। आप ये देख सकते हैं, ये कोर्ट का सीन है, राइट, जिसमें फाल्डर को पनिशमेंट मिलता है। Justice by John Galsworthy, right, आप देख सकते हैं जस्टिस बाय जॉन गाल्सवर्दी। आगे गाइज ये जो मैं अभी डिस्कस करने जा रहा हूं ये सिनोनिम्स हैं, आपको सिनोनिम्स बताना है। कम ऑन एवरीबॉडी, सिनोनिम्स बताना है। क्या है इनिग्मेटिक मीन्स क्या होता है? What is the meaning of enigmatic? Enigmatic means होता है पजलिंग। इनिग्मेटिक मीन्स क्या होता है? पजलिंग। इनिग्मेटिक मीन्स क्या होता है? पजलिंग। आगे भी और देखते हैं। देखिए इनिग्मेटिक का एक इमेज भी है, डिफिकल्ट टू इंटरप्रेट और अंडरस्टैंड। इनिग्मेटिक मीन्स क्या होता है? डिफिकल्ट, पजलिंग राइट। मिस्टीरियस, सिनोनिम्स क्या होगा? Mysterious, puzzling, hard to understand, mystifying and inexplicable, जिसको एक्सप्लेन न किया जा सके। एंटोनिम्स भी दिया हुआ है, clear, explicit and obvious, right. अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, pick out the right option with expresses the meaning of the word invaluable. Valuable माने कीमती, इनवैल्यूएबल माने होता है प्राइसलेस। इनवैल्यूएबल मीन्स क्या होता है? प्राइसलेस होता है। देखिए, worthless, useless, valueless, cheap, good for nothing, rubbishly, है ना, dispensable, superfluous, no good, nothing, इतने सारे मीनिंग होते हैं गाइस। आपके पास कॉपी पेन अगर है तो पूरा नोट कर लीजिए। और देखिए ऑपोजिट क्या होगा, इनवैल्यूएबल की ऑपोजिट क्या होगा, what is the opposite of invaluable. चलिए अगला वर्ड है गाइस नॉस्टैल्जिया मीन्स क्या होता है? Longing for things are the past. Nostalgia जो होता है वो लॉन्गिंग फॉर द पास्ट के लिए होता है। आइए देखते हैं क्या है, what is the nostalgia, right. देखिए क्या है, a sentimental longing for wishful affection for a period of place in the past. जैसे गांव में, देहात में आप बहुत सालों तक रहे हैं तो उसी को कहा जाता है क्या, राइट, नॉस्टैल्जिया। नॉस्टैल्जिक पोएट होते हैं जो घर के प्रेमी होते हैं, होम स्पन होते हैं, होम सिकनेस होता है। बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, पूरा डेफिनेशन मैंने लिख रखा है इसमें, आप और बेहतर ढंग से समझ सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। The age of tree can be determined accurately by cutting the number of tree rings it has developed. तो इसके लिए अप्रोप्रिएट वर्ड होगा मेजर्ड होगा, जिससे हम लोग काउंट करते हैं, मेजर्ड होगा, मेजर्ड वर्ड है। चलिए फिर अगला वर्ड है गाइस, बताइए यू टेंस रिलेटेड है स्मार्ट, इसमें कौन सा पॉइंट सही है? कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी करिए फटाफट, कौन सा वर्ड सही है आप बताइए, फिर मैं बताता हूं। कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी करिए फटाफट, hurry up please, come on everybody, जल्दी करिए, कम ऑन एवरीवन एवरीबॉडी, जल्दी करिए फटाफट, कम ऑन, जल्दी करिए, क्या होगा right meaning? Come on come on come on, बताइए, जल्दी करिए, कम ऑन एवरीबॉडी एवरीवन। तो देखिए राइट मीनिंग होगा you look smart. You are looking smart नहीं होता है, क्योंकि लुक वर्ड में I N G नहीं लगता है, राइट। अगर कोई व्यक्ति वास्तव में बहुत स्मार्ट लग रहा है, देखिए बंदा स्मार्ट लग रहा है ना, तो आप थोड़ी कहेंगे कि you are looking smart, sir you look smart, sir you look smart, sir you look smart, you are looking smart incorrect है, ठीक है।
देखिए अगला एंड लास्ट क्वेश्चन है आई लव यू, अक्सर लोग कहते हैं, तो क्या हो जाएगा? I am loving you, is, was, none, क्या होगा इसमें बताइए? तो ध्यान दीजिएगा इसमें भी I N G नहीं लगता है, तो सिंपल सा है आई लव यू। आप चित्र को भी देख सकते हैं and you can understand. I am loving you का मतलब समझते हैं कि जिस, जिस, जैसे इन्होंने कहा कि आई एम लविंग यू, इसका मतलब जब तक मैं बोल रहा हूं तब तक प्यार है, जैसे हटे प्यार गायब। बात समझा आपने? तो आई लव यू। किसी को हेट करते हैं तो I hate you, I am hating नहीं, हेटिंग मतलब अभी हेट कर रहा हूं, जैसे हटा तैसे हेटिंग खत्म। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। Guys if you really liked something so please like the video, if you did not like anything you can dislike the video because the power is in your hand. So one thing more guys, please subscribe the channel and share this video to your friends and near dear all. And guys, don't forget to send your valuable feedback through your valuable.